हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई चैनल प्रियास पंजाबी किचन आज हम बनाएंगे लोकी की खीर इसके लिए मैंने लिए है आधा किलो लोकी अब हम इसे छील कर इसको कद्दू कस कर लेंगे कर लोकी को मैं खील लिया है अब इसे कद्दू कस करूँगि को खीमयर हम किसी भी विव पिढ़ा सकते हैं खाने में बहुत ही पेश्टी लगत है और लोकी वैसे हमा दे पैसे के लिए भूत ही फायदेमन्द है कि लोकी को मैंने कद्दू कस कर लिया हैं अब मेहाम त्वेर किलो दूद लेंगे और उबालेंगे अब कडाई में दूद आलेंगे कि हमने कच्चा दूद लिया इसलिए हम इसमें दो तिन उबाल आने तक उबालेंगे फिर इसमें हम लॉकी आड़ करेंगे दूद में 2-3 उबाल आ गए हैं अब मैं इसमें लौकी डालूंगी लौकी मैंने इसमें डाल दी है अब इसे हम 15-20 मिनिट तक पकाएंगे अब हम इसमें लाइची पाउडर डाल देंगे अगर आपको कोई और टेस्ट पसंद हो तो आप कोई और भी फ्लेवर एड़ कर सकते हो खीर को पकते हुए 15 मिनिट हो गए है और दूद भी काफी गाड़ा हो चुका है अब हम इसमें चीनी डालेंगे मैं इसमें एक टोरी चीनी डालूँगी हमने 1.5 लीटर दूद लिया था इसलिए एक टोरी चीनी लगेगी आप अगर कम लिठा खाते हैं तो थोड़ा कम वेड़ कर सकते हैं जीनी जो है खीर पकने के लास्ट में ही डाल नी है चीनी को शुरू में नहीं pineapple को भी खीर बनाते हैं चावल की या है लोकी की या कोई और भी तो झीनी को हमेशा बाद में ही ढालना चाहिए अगर हम पहले डाल देंगे तो इससे हमारी खीर की जो पकने में बहुत टाइम लगेगाई करको कि दालने के लिए पहले ठोड़ा सा रोष्ट कर लेंगे इसके लिए मैंने एक चमच ने कि अबी को थोड़ा सा घरम करके उसमें हम राइफरूट ढ लेंगे मैंने काज़ूर बदाम को थोड़ा बंड़ ड्राइफ्रूट को ज्यादा रोस्ट नहीं करना इसको एक मिंट तक ही रोस्ट करना है ड्राइफ्रूट हमारे रोस्ट हो चुके हैं अब हम इसमें सोगी डाल लेंगे काजू बदाम को पहले हमने भून लिया था अब मैंने इसमें सोगी मिक्स कर दिये सोगी को हमें नहीं इसे बस मिक्सी करना है, खीर हुमारी लगपत पक चुकी है, अब इसमें ड्राइप्रूट एड़ कर देंगे, ड्राइप्रूट को देसीगी में रोस्ट करके, जो खीर का टेस्ट है, बहुत अच्छा आएगा, खीर हमारी बनकर त्यार हो चुकी है, यह बहुत ही गाड़ी हो चुकी है, ऐसे रबड़ी जैसी बन गई है, बिल्कुल अच्छे से इसमें लौकी घुल चुकी है, यह खीर बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, हम ग्यास को बन कर लेंगे, अब मैं रबड़ी दार स्वादिष्ट लौकी की खीर को सर्फ करूँगी, आप अगर इस खीर को ठंडी करके खाएंगे तो यह बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, मैंने और भी बहुत सारी टेस्टी रस्पिस बनाई है, आप उन्हें भी जरूर देखें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, थैंक्यू,